TARGET with Alok के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से मैं पंडित अमरेश भट्ट आप सभी सम्मानित छात्र छात्राओं का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ। जैसा कि विदित है, संस्थान द्वारा समीक्षाधिकारी एवं सहायक समीक्षाधिकारी जो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा एक बहुप्रतीक्षित और एक सम्मानित सेवा है, इसका फॉर्म आ चुका है, वैकेंसी आई है। अब बस आप लोगों की तैयारी की दरकार है। जितनी अच्छी आप लोग तैयारी अपनी कर लेंगे वह आपके भविष्य के लिए उतना ही अच्छा होगा। कम समय में एक अच्छा पद, एक अच्छी प्रतिष्ठा जिसके लिए आप आते हैं वह आपको प्राप्त होता है। और इसके बारे में आप लोग जानते हैं यह पद कैसा है। पद तो फिर पूछिए मत, इनकी हनक मत पूछिए कि क्या होती है। जब यह लखनऊ में बैठ करके सचिवालय में और वहीं से फोन घुमाते हैं, या उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग में भी यह चयन होते हैं। आपको मैंने बैकग्राउंड में उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की इमेज लगाई भी है, इससे आपको विदित भी है। हम लोग यानी हमारा संस्थान बड़ा ही सुनियोजित तरीके से इसको प्रारंभ किया है, इस बैच को अनाउंस किया है और हम लोग पूरी तरीके से प्रतिबद्ध भी हैं कि एक बेहतर रिजल्ट दिया जाए, एक अच्छा रिजल्ट दिया जाए। उसी के लिए हम लोग प्रयासरत भी हैं, क्योंकि बिना रिजल्ट का मजा नहीं आता है। सिर्फ पढ़ाना नहीं, उसका कुछ आउटपुट भी मिलता है तो लगता है कि हाँ, हमारी पढ़ाई भी सार्थक हुई और हमारा पढ़ाया गया भी सार्थक हुआ। इसी में, इसी की पहल में हम लोग आज बात कर रहे हैं। मैं आपको, जैसा आप जानते हैं कि मैं हिंदी खंड के हिंदी खंड को लेकर के आता हूं, यानी हमारा जो सब्जेक्ट है वो हिंदी है और हिंदी के बारे में आपसे हम बात करता हूं। हमारी प्रक्रिया थोड़ी सी मैं आपको संस्थान के बारे में थोड़ी प्रक्रिया मैं बता देता हूं, उसके बाद अपनी बातें हम प्रारंभ करते हैं कि इसके बारे में बहुत ही आपसे हम वार्तालाप करने वाले हैं।
ये हमारा व्हाट्सएप नंबर नंबर है, Entry R O A R O लिख करके आप व्हाट्सएप कर दीजिए ताकि आपकी सीट सुरक्षित हो सके और हमारे जो काउंसलर हैं, जो हमारे मेंबर हैं, वह आपसे संपर्क करेंगे और आपको पूरी डिटेल इसकी जानकारी देंगे। इसके अतिरिक्त आप इन नंबरों पर 10 बजे से लेकर के 7 बजे के बीच में आप कॉल कर सकते हैं, तो आप इस पर कॉल कर लीजिएगा या नीचे नंबर चल रहे हो, स्क्रोलिंग में जो नंबर चल रहे हैं, इस पर भी आप कॉल कर सकते हैं। और 10 से लेकर के 7 के बीच में ही आप कॉल करिएगा तो आपके नंबर उठाए जाएंगे। जैसा कि आपकी ये एक शिकायत रहती है कि बार-बार बिजी जाता है, उस शिकायत को दूर करने का प्रयास किया गया है। जब ज्यादा कॉल आ जाते हैं तभी ऐसा हो पाता है। तो अब निश्चित तौर पे ये सारे एक्टिव नंबर हैं और आप लगाएंगे तो निश्चित तौर पे आपका कॉल लगेगा। तो आपसे अगर वार्तालाप करना चाहें तो, नहीं तो बाकी आप इन नंबर पर जो है आप Entry R O R O लिख करके WhatsApp कर दीजिएगा। ये जो नंबर हमारा है, आपसे हमारी हमारे जो टीम है, टेक्निकल टीम है, वह आपसे संपर्क करेगी। ये तो रहा थोड़ी सी आपके बारे में इंफॉर्मेशन, जानकारी की आप इससे रूबरू हो जाएं। देखिए, हम लोग जो है RO ARO के प्री में और मेंस में ये हमारे जो सिलेबस होते हैं उन सिलेबस पर भी हम आपसे बात करेंगे, लेकिन आज हम थोड़ा सा केवल प्री के बारे में बात करते हैं और उस पे कुछ टॉपिकों को लेकर के हम आपसे चर्चा करते हैं। देखिए, बेसिकली अगर देखा जाए तो आपको RO ARO में प्री का जो कंसेप्ट है और इसमें जो आपके पाठ्यक्रम रखे गए हैं, आपको यह जानकारी है कि जीएस के 140 प्रश्न आते हैं और 140 अंक का होता है, इतना तो आपको पता होगा। अगर आपको नहीं पता है तो इसके बारे में भी हम आप वीडियो पड़ी हुई है तो आप उसको देख लीजिएगा, नहीं तो पुनः हम चर्चा भी कर लेंगे। ये रहा हमारा जीएस का सेक्शन रहा और आपको इसको तैयार करना होता है। इसके अतिरिक्त जो है 60 प्रश्न का, ये जो 60 क्वेश्चंस है, ये 60 प्रश्न किसका रहता है, हिंदी का खंड रहता है, जो एक घंटे का होता है, पेपर होता है, ये अलग से होता है, बड़ा ही निर्णायक होता है। ये हिंदी का जो टॉपिक है ये 60 अंक बहुत ही निर्णायक है।
अगर आप थोड़ा बहुत जीएस जानते हैं तो निश्चित तौर पे हिंदी के बल पर ही आप क्वालिफाई कर सकते हैं, प्री क्वालिफाई कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ आप ज्यादा से ज्यादा गेन कर सकते हैं, यहाँ से ज्यादा से ज्यादा आप प्रश्न को कर सकते हैं और गलतियाँ आप कम करके कर सकते हैं। क्योंकि जब प्रायः ये देखा गया है, ऐसा नहीं है कि ये मैं कह रहा हूँ, ये देखा गया है कि ऐसा होता है विगत की परीक्षाओं में जो हमारे छात्र हैं वो जो क्वालिफाई किए हैं, जो फाइनली भी क्वालिफाई किए हैं, तो उनके और अपने स्वयं के अनुभव के आधार पर अभी तक जो मैंने एनालिसिस किया है उसके आधार पर आपसे मैं बात कर रहा हूँ। हालाँकि मैं ज्यादा से ज्यादा लेकर के आपको बता रहा हूँ, कम पे हम बात नहीं कर रहे हैं। अगर हम 140, हालाँकि 136 अंक अगर प्राप्त कर लेते हैं तो सफिशिएंट होता है, लेकिन हम 140 अंक भी अगर मानते हैं कि 140 अंक प्राप्त करने वाला लड़का प्री में क्वालिफाई हो जाएगा, तो अगर हम इतना भी मानते हैं तो आप ये देखिए, ये जो 60 क्वेश्चंस है ना, इस 60 क्वेश्चंस में से यह मेरी, मैं ये तो नहीं कहता हूँ, कभी भी आप मेरे मुख से ऐसा नहीं सुने होंगे कि मैं एक दावा करता हूँ, मैं ही सब कुछ कर दूँगा, बिना पढ़े हुए तो कुछ होगा नहीं। लेकिन मेरे नोट्स से, मेरे क्लास नोट्स और नोट्स, जो प्रिंटेड नोट्स आपको जाएँगे और जो मेरा क्लास नोट्स होगा, इन दोनों को मिला करके अगर आप पढ़ ले जाते हैं तो आएँगे तो लगभग 60 में 60 आ जाते हैं, लेकिन अगर अट्ठावन क्वेश्चंस आप सही कर ले जाते हैं और हो जाता है, ऐसा नहीं है, थोड़ा सा अगर बहुत ज्यादा हार्ड पेपर बना तो यहाँ से आप 55 क्वेश्चन तो आपको करना ही करना है, यानी कर ले जाते हैं। अब सोचिए 55 क्वेश्चंस माइनस यहाँ पर आप कर दीजिए तो कितने बच जाते हैं? ये बच गए 10 में से 5 जा 5, यहाँ बचा 3, यानी 13 में से 5 जा 8। पचासी क्वेश्चंस आपको करने होते हैं, कितने में से? 140 में से। ये तब की बात बता रहे हैं कि जब 140 कट ऑफ जाती है तो ये बहुत ज्यादा कट ऑफ मैंने बताया है, इतना संभव नहीं है, इससे नीचे ही आपको रहेगा। अब सोचिए 140 में से आपको 85 क्वेश्चन ही सिर्फ जीएस के करने होते हैं। अगर हम रिपीटेशन और करंट को मिला देते हैं, केवल करंट को मिला दें तो लगभग 25 क्वेश्चन इसमें से करंट पूछे जाते हैं। 25-25 क्वेश्चन आप करंट को अगर तैयार कर लेते हैं तो बाकी सब्जेक्ट थोड़ा थोड़ा भी अगर देखते हैं विगत वर्ष के पेपर अगर सॉल्व कर लेते हैं, इसके अलावा जो भी हमारे संस्था द्वारा जो भी शिक्षक आपके साथ हैं उनसे अगर संपर्क करेंगे, यानी उनके द्वारा अगर वीडियो को देखेंगे, तो ये बड़ा कम होता है कि क्वालिफाई करना आपके लिए बड़ा बेहद ही आसान हो जाता है। तो फिलहाल इस पर हम एनालिसिस करेंगे, लेकिन बाद में एनालिसिस करेंगे। आज हम सिर्फ बात कर रहे हैं हिंदी पर बात कर रहे हैं, यानी हम हिंदी सब्जेक्ट को लेकर के आ रहे हैं और हिंदी सब्जेक्ट में जो 60 क्वेश्चंस हैं, ये जो 60 प्रश्न हैं, ठीक है, इन 60 प्रश्नों को <coughs> अगर आप देखें तो आप ये पाएंगे कि कहां कहां से टॉपिक निर्धारित है कि छह टॉपिक जो दिए गए हैं हम कहां पे अपनी सुधारात्मक और गुणात्मक प्रक्रिया को अपना करके हम कैसे अचीव कर सकते हैं। तो अगर हम इन 60 की बात करें तो इस 60 प्रश्न में से, यानी ये जो 60 प्रश्न आपके पूछे जाएंगे, जो 60 अंक का होगा, इसमें जो आपके शामिल टॉपिक हैं, वो टॉपिक जो शामिल होते हैं, वह टॉपिक होता है कि अगर हम एक टॉपिक की बात करें तो एक टॉपिक आपका शामिल होता है वर्तनी एवं वाक्य शुद्धिकरण। वर्तनी एवं वाक्य शुद्धिकरण, जहां जहां से आपको गलतियां होती हैं, मैं उसकी बात कर रहा हूं। वर्तनी एवं वाक्य शुद्धिकरण से रिलेटेड आपको एक टॉपिक शामिल किया गया है, ठीक। अगर हम इसके दूसरे टॉपिक की बात करते हैं तो दूसरे टॉपिक की अगर हम बात करें तो हम एक आसान टॉपिक होता है, वो होता है विलोम होता है। फिलहाल मैं इस पर भी आपसे चर्चा करूंगा और डिटेल चर्चा करूंगा। एक टॉपिक आपका विलोम हुआ, यानी ये रहा नंबर दो। तीसरा जो टॉपिक आपका होता है वह पर्यायवाची होता है, वह पर्यायवाची होता है। ये आपके तीन टॉपिक हो जाते हैं। चलिए चौथे टॉपिक की अगर हम बात करते हैं तो चौथे टॉपिक की हम बात करें तो इसमें आप वाक्यांश के लिए एक शब्द पाते हैं। कौन सा? वाक्यांश के लिए एक शब्द, वाक्यांश के लिए एक शब्द आप पाते हैं। चलिए, इसके अलावा यानी आपके यह चार टॉपिक कंप्लीट, एक, दो, तीन, चार, ये चार टॉपिक आपके हो जाते हैं। इसके अलावा अगर हम पांचवें टॉपिक पर आपसे बात करें तो देखेंगे, इसको हम यहीं पर दर्शाने का प्रयास कर देते हैं। आपको चार टॉपिक हो गए हैं। चलिए पांचवा टॉपिक को हम देखते हैं। पांचवा जो हमारा टॉपिक होता है वह होता है आपके तद्भव तत्सम, यानी तत्सम हो गया और तद्भव शब्द हो गया। तद्भव ये स्रोत के आधार पर ये शब्द होते हैं, तद्भव तत्सम हम बात करते हैं। इसके अलावा जो हमारा बात होगा वो बात होगा, यानी हम सातवें टॉपिक पर बात करें तो सारी छठे, ये पांच हो गया और ये छठा टॉपिक हो गया। तो छठे टॉपिक पर अगर हम बात करते हैं तो यहां आपको मिलता है विशेष्य एवं विशेषण, विशेष्य एवं विशेषण मिलता है। ठीक है, ये आपके कितने हो गए, छह टॉपिक हो जाते हैं। यही छह टॉपिक आपसे, ये आपके छह टॉपिक हैं और यही छह टॉपिक आपसे पूछे जाते हैं। अब आप यहां पर थोड़ा सा समझिएगा, यहां पर जो मार्के की बात है वह टॉपिक नंबर एक की बात हम करेंगे। इसके अतिरिक्त टॉपिक नंबर पांच और टॉपिक नंबर छह, हम ये नहीं कह रहे हैं कि बात नहीं करेंगे, हम जो प्रायः देखते हैं इसमें भी सबसे अगर सर्वाधिक कहीं गलतियां होती हैं तो यह वर्तनी एवं वाक्य शुद्धिकरण में और दूसरा विशेष्य एवं विशेषण में। ये दो टॉपिक ऐसे हैं कि आपको यहां से आप प्रायः क्या कर लेते हैं, गलतियां कर ले जाते हैं।
हम ये नहीं कहते हैं कि सभी लोग करते हैं। मैंने तो बहुत सारे ऐसे विद्यार्थियों को, ऐसे शिक्षार्थियों को देखा है कि जो अभी तक विशेषण का तो नाम जानते हैं, लेकिन विशेष से क्या होता है ये नहीं जानते हैं। और ये सोचते हैं कि इसको कैसे याद किया जाए, कैसे हम तैयार करेंगे। तो मुझे ये नहीं लगता है कि इसमें बहुत ज़्यादा समस्या आपको आने वाली है या समस्या आएगी। मेरे पढ़ने के बाद तो कभी आज तक विशेष और विशेषण में कोई बच्चा ऐसा नहीं मिला है कि जो इसमें शिकायत किया हो कि नहीं, आप सर हमको समझ में नहीं आया। हम इस पर डिटेल से बात करेंगे, बाकी तो हम डिटेल से आपसे बात करेंगे स्पेशली तौर पर। इन दोनों टॉपिकों पर भी स्पेशल तौर पर भी हम बात करेंगे। कुछ आपको नियमों के द्वारा बात किया जाएगा कि समझाने का प्रयास किया जाएगा कि आप रटना तो विलोम पर्यायवाची वाक्यांश के लिए सब हर एक तो याद करना है, ये तो अलग बात है, लेकिन याद करने के पीछे सबसे महत्वपूर्ण यह होता है कि सबसे बेटर मेरा तरीका क्या है। हम जो है इसको किस तरीके से अगर याद करें या किस तरीके से पढ़ें तो हमको कम मेहनत में ज़्यादा से ज़्यादा हम क्या कर लेंगे, एब्जॉर्ब कर लेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा हम ग्रहण कर लेंगे। तो इस पर भी हम बात करेंगे। तो इन आज हम आपको थोड़ा सा इसकी पूरी बैकग्राउंड बताएँगे। देखिए, यही आपके छह टॉपिक 60 अंक के आपको प्री में शामिल होने वाले हैं। कभी हम मेंस के बारे में भी आपसे चर्चा करेंगे, डिटेल चर्चा करेंगे। ये प्रत्येक जो है टॉपिक से आपको 10 प्रश्न पूछा जाएगा, 10 प्रश्न और 10 अंक का होगा, ठीक है। यानी छह टॉपिक हैं तो 10 छका 60, यानी आपको 60 अंक हो गए और 60 प्रश्न हो गए, एक प्रश्न एक अंक के पूछे जाएँगे। हम आज थोड़ा सा आपको एक बैकग्राउंड बताते हैं और इस पर बात करते हैं कि क्या एक बेसिक कॉन्सेप्ट के द्वारा कुछ बातें हम समझते हैं। देखिए, कभी भी आप इसके बाद भी हमारा वीडियो आपको जाएगा, पब्लिकली जाएगा, और आप ये मत सोचिएगा कि नहीं, इसमें थोड़ा सा आप धैर्य बना करके देखिएगा।
हमारा मेन उद्देश्य है कि बेसिक चीजें तो क्या है, कॉन्सेप्ट हैं। अगर कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ जाएंगे तो आपको ये बातें समझ में आ जाएगी। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हम कॉन्सेप्ट जानते ही नहीं हैं, तो जब जानते ही नहीं हैं तब हमारे सामने क्या हो जाती है, समस्या आ जाती है। और उसके बाद हम लगते हैं इधर उधर भागने, पहले रटने का प्रयास करते हैं, ये सोचते हैं कि जल्दी से जल्दी हमको मैटर मिल जाए, जल्दी से जल्दी हम रट लें। मैटर तो सेकेंडरी है, पहले आपको समझने की बात आती है। अगर आप समझ ले जाते हैं तो आसान हो जाता है आपको बातें कहना, बातें क्लियर करना। तो हम प्रयास करेंगे कि आज आपको बातें कुछ समझ में आवे। तो पहली बात आज हम बात करते हैं, पहले टॉपिक को लेकर के उठाते हैं, वर्तनी एवं वाक्य शुद्धिकरण पर हम बात करते हैं। लेकिन इसके पहले हम बैकग्राउंड पर बात करेंगे, ये ध्यान रखिएगा। आज हम पहला टॉपिक जो हमारा है, पहला वर्तनी, इसको लेकर के बड़ी समस्याएं हैं वर्तनी एवं वाक्य शुद्धिकरण को लेकर के। वाक्य शुद्धिकरण, ठीक है, इसको लेकर के ये एक मुझे लगता है कि आप लोगों के सामने एक प्रकार से थोड़ा बहुत चैलेंजिंग बना हुआ है कि कितने शब्द हैं और कैसे हम ये सही करेंगे, चर्चा करते हैं। लेकिन हम इसके पहले थोड़ा सा आपको एक कॉन्सेप्ट पांच दस मिनट का आपको बताते हैं, तब मैं इसका अभी मैं पार्ट श्रृंखला चलाऊंगा, यानी ये हमारा पार्ट वन जा रहा है, इसके बाद इसी टॉपिक का पार्ट टू जाएगा, इसी टॉपिक का पार्ट थ्री जाएगा, यानी इसी टॉपिक को हम लेकर के चलेंगे, क्योंकि आज ही तो संभव नहीं है सब कुछ बता पाना। तो धीरे धीरे करके हम एक एक बातें आपको क्लियर, नियम के आधार पर हमको क्लियर करते हम चलेंगे, तो आप इसको समझते हुए चलिएगा और पेन कागज लेकर के आप नोट कर लीजिएगा, केवल सुनिएगा नहीं बल्कि क्या करिएगा, आप नोट करते, क्योंकि जब लिखेंगे ना तभी जाकर के कुछ होने वाला है। जब तक आप सुन लेंगे तब तक कुछ होने वाला नहीं होता है, इसको लिखना पड़ता है। तो आप लिखिएगा, जो भी छोटी मोटी बातें होंगी आप जानते हैं तब भी उससे कोई लेना देना नहीं है, लेकिन जानते हैं तब भी लिखिएगा, नहीं जानते हैं तभी भी लिखिएगा।
पहले अगर हम बात करते हैं किसी इसके बैकग्राउंड पे तो हमारे सामने एक बात आती है, भाषा आती है। यानी जब हमारी ओरिजिन हुई, जब हमारी वार्तालाप हुई, <coughs> जब हम आगे आए तो एक भाषा की आवश्यकता पड़ी। यानी हम किसकी बात करते हैं? भाषा की बात करते हैं। ठीक? भाषा के अतिरिक्त अब अगर हम आपसे ये पूछें कि भाई भाषा क्या है और फिर व्याकरण क्या है, तो आज तो नहीं, हम व्याकरण के बारे में कभी अन्य आपसे चर्चा करेंगे। आज इन्हीं दो बिंदुओं, दो तीन बिंदुओं पर हम बात करेंगे। एक भाषा के बारे में अगर हम आज बात कर लेते हैं कि भाषा क्या है, इसके अलावा लिपि क्या है। लिपि क्या है? पहले भाषा आई कि पहले लिपि आई? बड़ा ही आप लोग पढ़ते होंगे, देवनागरी लिपि में लिखा जाता है, ऐसा आप लोग हमेशा कहते होंगे। हिंदी भारत की राजभाषा है जिसकी लिपि देवनागरी है। यह संविधान के भाग सत्रह के अंतर्गत अनुच्छेद तीन से तीन सौ इक्यावन के बीच इसको रखा गया है 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को। इसलिए प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को हम हिंदी दिवस मनाते हैं, ऐसा आप लोग जानते होंगे, नहीं जानते होंगे तो पुनः हम बात करेंगे आपसे। यहां पर भाषाओं के बारे में हम जानेंगे, लिपियों के बारे में थोड़ा सा, और पुनः हम वर्तनी शुद्धिकरण पर बात करेंगे कि कहां कहां से हम लोग क्या नियमों के अंतर्गत पढ़ा जाएगा, जहां तक होता है देखा जाता है। पहली चीज अगर हम भाषा की बात करें तो भाषा भाष धातु से बना है। भाष धातु संस्कृत में चलता है, धातु चलता है, जो क्रिया का मूल रूप होता है वो धातु होता है, जिसको रूट कहते हैं, जड़ कहते हैं। और इसी से जो है शब्दों का निर्माण होता है, ऐसा संस्कृत में कहा गया है। तो हिंदी ने एडॉप्ट किया है, उसी पर हम बा, बात कर रहे हैं, जिसका अर्थ होता है व्यक्त करना या कहना। व्यक्त करना या कहना होता है, यानी हम कुछ बोलते हैं, कुछ कहते हैं।
तो अब ये बात आई कि भाई अगर हम कुछ कहते हैं, कुछ बोलते हैं, तो यही तो भाषा हुई ना। तो कुछ कहना या कुछ बोलना क्या भाषा हुई? अगर हुई तो कैसे, नहीं हुई तो कैसे? बेसिक चीज। यहाँ पर अगर हम ये कहें कि अगर हम भाषा बोलते हैं, भाषा जब तक हम बोलते हैं तो वह बोलना किसके द्वारा होता है? ध्वनियों के द्वारा होता है, यानी ध्वनि के द्वारा होता है। तो क्या ध्वनि जो है, हम जो बोल रहे हैं, ये तो ध्वनि हुई। तो क्या अगर हम ध्वनियों की बात करें तो ध्वनि तो ध्वनि की बात करें तो ध्वनि जो है ये तो किसी की भी हो सकती है। पशु पक्षी हैं, इसकी भी ध्वनि है। कोई घोड़ा है तो भी ध्वनि बोल रहा है, कुत्ता है उसकी भी कुछ न कुछ ध्वनि है, चिड़िया है उसकी भी ध्वनि है, घड़ी भी है उसकी भी ध्वनि है, यानी सबकी क्या है, ध्वनि है। तो क्या इस ध्वनि को ही हम मान लें कि हाँ इसको जो हम लिख दे रहे हैं यही हमारी भाषा हो गई और इसका कुछ अर्थ हो गया? तो नहीं। हम जब तक ये ध्वनि जो है, ध्वनियाँ भी निरर्थक भी होती हैं और ध्वनियाँ सार्थक भी होती हैं। ध्वनि निरर्थक भी होती है। अगर कोई कहता है कि ध्वनि निरर्थक नहीं है तो ये दिमाग से निकाल दीजिएगा। ध्वनि भी निरर्थक होती है और सार्थक भी होती है। हम इसको अर्थवान बनाते हैं अगर सार्थक है, यानी अर्थ है। जैसे चिड़िया बोलती है, चू चू बोलती है, कौवा काव काव बोलता है, तो वो उसने क्या किया, ध्वनि निकाला। लेकिन उस ध्वनि को हमने क्या किया है, कन्वर्ट किया है। मानव ने क्या किया है, कन्वर्ट किया है। तो इस आधार पर हम समझ जाते हैं ये चिड़िया बोल रही है, ये कौवा बोल रहा है, ये कोयल बोल रहा है, ये मैना बोल रही है, ये तोता बोल रही है, ये घड़ी बोल रही है। आप हमारी बात ये समझिए कि क्या अगर हम इस ध्वनि को अर्थवान क्या करते हैं, बना रहे हैं। कुत्ता ये नहीं जान रहा है कि हम भौं भौं बोल रहे हैं, चिड़िया ये नहीं जान रही है कि हम चू चू बोल रहे हैं, आप जान रहे हैं और आपको बताया गया है कि नहीं बेटा, घड़ी जो है ये टिक टिक बोलती है।
अगर हमको यह बताया गया होता कि घड़ी टक टक बोलती है तो मैं टिक टिक नहीं कहता, टक टक कहता। अगर बोलता, हमको यह बताया गया है कि अगर घड़ी, अगर गली भक भक बोलती है तो हम कहते घड़ी भक भक बोलती है। हमको बताया गया है। तो जब हमको बताया गया है तो हम ये मानते हैं कि यह अर्थमान है, ये हम मानते हैं। हो सकता है कि अगर ये कायनात समाप्त हो जाए, अगर पुनः पृथ्वी पर सभी लोग आते हैं, पुनः निर्माण होता है पृथ्वी पर, तो हो सकता है इसको कुछ अन्य भी नाम दे दिया जा सकते हैं, कुछ अन्य आवाज भी दे दिए जा सकते हैं। तो दृश्य आधार पर और श्रव्य आधार पर ध्वनियों ध्वनियों को हम क्या करते हैं, निर्मित करते हैं। ध्यान रखिएगा, एक दृश्य आधार पर यानी देखने के आधार पर और श्रव्य के आधार पर, सुनने के आधार पर हम ध्वनियों को निर्मित करते हैं। जैसे हम बल्ब अगर है तो बल्ब देखते हैं, या ट्यूबलाइट है तो ट्यूबलाइट अगर वह यह मैं क्या बोलते हैं, जल रहा है और बुझ रहा है, तो हम क्या कहते हैं, लुप लुप कहते हैं, लुप लुप आ रहा है, यानी लप लप आ रहा है, जो भी आप कहते हो। बल्ब क्या जल रहा है, बुझ रहा है, या तारे हैं तो तारा टिमटिमा रहा है, ये क्या हमने दृश्य आधार पर बना लिया है। हमने देखा और देखने के आधार पर शब्द इन ध्वनियों को निर्मित कर दिया। तो या तो हम दृश्य आधार पर करते हैं, देखने के आधार पर, नहीं तो श्रव्य आधार पर करते हैं, सुनने के आधार पर भी हम क्या करते हैं, ध्वनियों का निर्माण कर ले जाते हैं। हम जब मनुष्य बोलता है और उसका कोई अर्थ निकलता है तो वही जो है व्याकरण के अंतर्गत उसको हम शामिल करते हैं, यानी उसको हम व्याकरण के अंतर्गत शामिल करते हैं। हम चिड़ियों के चहचहावट चहचहाहट को, कोयल की कू कू, कोयल की आवाज को व्याकरण के अंतर्गत नहीं पढ़ते हैं। हम ऐसा नहीं है कि कोई अगर जो है पट्टू ला करके रख दीजिए, वो बोलता है सीताराम, अब हम इसको व्याकरण में कहेंगे चलिए पट्टू आपको पढ़ा रहा है, तो क्या है, जितना मैंने रटाया उतना उसने बोला। उसका विवेक नहीं है कि वह अपने विवेक से आपको यह बता दे कि हाँ इस नियम के अंतर्गत ये चीजें हो रहा है, विवेक नहीं है। हमने जितना कहा उसने उतना सुना और याद करवाया उतना वो बोल रहा है।
तो मनुष्य के द्वारा, व्यक्ति के द्वारा जब कोई नियमबद्ध बातें होती हैं तो उसे हम व्याकरण के अंतर्गत रखते हैं। और इसमें भी मनुष्य की सारी बातें, सारी क्रियाकलापें व्याकरण के अंतर्गत नहीं रखते हैं। जो कुछ मुख से ध्वनि हम निकालते हैं, वह भी सार्थक होता है। ऐसा नहीं हम मुख से ध्वनि निकालते हैं तो व्याकरण में शामिल कर लिए जाते हैं। अगर हम सोए हुए हैं, बहुत सारे ऐसे जैसे आप चल रहे हैं तो चलने की भी ध्वनि है। ध्वनि की परिभाषा अगर नहीं जानते हैं तो ये जान लीजिए, ध्वनि किसे कहते हैं? किसी भी वस्तु से उत्पन्न सामान्य आवाज़ ही ध्वनि कहलाती है। कोई भी वस्तु है, अगर उससे उत्पन्न कोई सामान्य आवाज़ है तो वही ध्वनि कहलाती है। और मौखिक रूप से भाषा में सबसे छोटी इकाई ध्वनि होती है मौखिक रूप से, लिखित रूप से नहीं, मौखिक रूप से जो हम बोलते हैं। इसमें सार्थक ध्वनियाँ और निरर्थक ध्वनियाँ मैंने बताया। बहुत सारे ऐसे मनुष्यों के द्वारा, व्यक्तियों के द्वारा, मानवों के द्वारा बहुत सारी ऐसी ध्वनियाँ होती हैं जो निरर्थक, जैसे आप सोए हुए हैं, अब सोए हैं, नाक बजा रहे हैं, तो नाक आपकी बज रही, निरर्थक ध्वनि है, वो भी ध्वनि निकल रही है। बहुत सारे लोग मुख से भी आवाज़ निकालते हैं, निरर्थक ध्वनि है। अगर कोई आवाज़ हम निकाल रहे हैं जिसको कोई समझना बुझना नहीं है, बस सोए हैं, बहुत सारे लोग मुख भी बजाते हैं, नाक भी बजाते हैं, तो निरर्थक बहुत सारी हम बातें करते हैं, निरर्थक निरर्थक ध्वनियाँ हमारी निकलती हैं। जब उसका कोई अर्थ होता है तो उसको हम व्याकरण में शामिल करते हैं। तो यानी ये जो ध्वनि हुई मौखिक रूप से हमारी इकाई है, ये सबसे छोटी इकाई है। तो भाषा की एक इकाई होती है, ध्वनि होती है। एक इकाई वर्ण होती है, उसके बाद में बात करते हैं। और इस ध्वनि को जो हम निकालते हैं या जो हम बोलते हैं, उसको जब हम लिख देते हैं, लिख देते हैं तो उसको जब हम लिख देते हैं तो उसे ही हम क्या, लिपि कहते हैं। क्योंकि लेखन का कार्य किसमें होता है? लिपियों में होता है। बोलने का कार्य किसमें होता है? भाषा में होता है। और जब हम लिखते हैं तो उसे हम लिपि कहते हैं।
यानी अब ये बातें आपको समझनी चाहिए। अगर मैं ये पूछूँ, भाई आप ये बताइए, भाषा पहले आई कि लिपि पहले आई? आप क्या कहेंगे? आप ये बताएँगे कि पहले लिखा गया कि पहले बोला गया? आसान सा क्वेश्चन है। पहले क्या आई, भाषा की लिपि? तो पहले नंबर पर आई भाषा, पहले लिपि नहीं आई। पहले जो है भाषा आती है, यह माध्यम विचारों का आदान प्रदान ही भाषा कहलाती है, या विचारों के आदान प्रदान करने का जो माध्यम है वही भाषा कहलाती है। तो ये पहले हम भाषा, पहले हम बोलते हैं। अब कोई बच्चा अगर पैदा होता है तो पहले वो बोलेगा कि पहले वो लिखेगा? पहले वो बोलेगा ना, पहले वो रोएगा, धीरे धीरे क्या है वो बोलता है, उसको हम लिखना सिखाते हैं। तो जब हम लिपिबद्ध करते हैं तो अब ये हुई कि हर भाषा है और हर भाषा की अलग-अलग लिपि है। तो हमारे यहाँ जो भारतीय परिवेश में जो लिपि अपनाई गई वो नागरी लिपि अपनाई गई, उसको कहा गया ये नागरी लिपि है। और इसी नागरी लिपि को एक अन्य नाम से जानते हैं जिसे आप देवनागरी कहते हैं। कौन सी कहते हैं? देवनागरी कहते हैं। अब इस देवनागरी लिपि में, इस देवनागरी लिपि को हमने क्या बना लिया? अपनी भाषा की लिपि यानी हिंदी की लिपि बना लिया है। प्रामाणिकता कब हम मिल गए? मैंने अभी इसके पहले भी जिक्र किया कि संविधान में भाग हैं और इस भाग में 22 भाग हैं, जिसमें से 17वां जो भाग है वह भाषा से संबंधित, आप बेयर एक्ट उठाइएगा और उसमें देख लीजिएगा। भाग 17 से भाग 17 में अनुच्छेद जो आर्टिकल 343 है और 351 है, यानी 343 से 351 के बीच में ये आर्टिकल है। आर्टिकल 343 से 351 के बीच में हिंदी को क्या राजभाषा का दर्जा दिया गया। ये राष्ट्रभाषा नहीं है, अगर आप जानते हो तो ध्यान से निकाल दीजिएगा कि हिंदी राष्ट्रभाषा है, नहीं, हिंदी राजभाषा है। हम इसके बारे में आपसे जिक्र कर लेंगे या पढ़ाते समय हम अलग से आपको बता देंगे। चूंकि आपके छह टॉपिक में शामिल नहीं है इसलिए इस पर हम चर्चा नहीं कर रहे हैं। हाँ, बेसिक कॉन्सेप्ट के अंतर्गत इसको जानना चाहिए तो हम आपको बता देंगे।
तीन से तीन सौ इक्यावन के बीच में हिंदी को राजभाषा का दर्जा दिया गया और कहा गया कि इसकी लिपि क्या है, देवनागरी या नागरी है। ये मैंने बताया कि 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को ऐसा हुआ। तो 14 सितंबर उन्नीस सौ उनचास को हुआ, इसलिए प्रत्येक वर्ष 14 सितंबर को हम हिंदी दिवस मनाते हैं। क्या मनाते हैं? हिंदी दिवस मनाते हैं, ठीक है। अब एक आता है विश्व हिंदी दिवस आता है जो 10 जनवरी को मनाया जाता है। क्यों मनाया जाता है उस पर भी हम आपसे चर्चा कर लेंगे कि क्यों 10 जनवरी को ही विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। 14 सितंबर को तो आप जान गए कि ये क्या है, हिंदी दिवस मनाया जाता है। यानी हमने आज जो है थोड़ा सा पूरी गहराई में न जा करके केवल कॉन्सेप्ट बेस्ड थोड़ा बहुत, अभी तो मैंने भाषा का नहीं प्रकार बताया ना कुछ और उस पर जाऊँगा नहीं, हमने सिर्फ बताया आपको दो तीन बातों पर हमने जिक्र किया, यानी आपसे बताया एक ध्वनि के बारे में, एक भाषा के बारे में और एक लिपि के बारे में। हम तीन ये जो टर्मोलॉजी है इस पर हमने बात किया। अब जो है आपको जो हम बात करेंगे, जो हमारा मूल टॉपिक है, <coughs> मूल टॉपिक क्या है हमारा, ये है वर्तनी एवं वाक्य शुद्धिकरण, जो मूल टॉपिक है। इस टॉपिक से रिलेटेड हम बात करेंगे कि भाई अगर हमारी गलतियाँ हो रही हैं तो कहां-कहां से गलतियाँ हो रही हैं, यानी हम इस गलतियों पर सुधारने की बात करेंगे। तो अगर हम ये देख लें, मान लीजिए हमने बेसिक चीज अगर देखें, जो जो गलत है और जो सही है, गलत कहां कर रहे हैं, सही कहां कर रहे हैं। हम पहले, पहली हम गलती के बारे में जान लेते हैं। पहली हमारी गलती क्या होती है, मात्रा से रिलेटेड होती है, ठीक, मात्रा से रिलेटेड होती है। एक गलती के बारे में पहले हम बात करें तो इसके बाद जो है नेक्स्ट जो हमारा इसका टॉपिक बनेगा उसमें हम इसका डिटेल करेंगे, आज इसका डिटेल नहीं करेंगे।
तो उसमें हम यहाँ से लेकर के पुनः आगे हम बात करेंगे। अब ये बात आती है कि अगर ये मात्रा संबंधी गलतियाँ हैं तो फिर मात्रा किसे कहते हैं, यानी मात्रा किसे कहते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, ठीक। दूसरा, गलतियाँ जो आएँगी वह वर्णगत आएँगी, तो दूसरा क्वेश्चन वर्ण किसे कहते हैं। और तीसरा है वाक्य संबंधी गलतियाँ होंगी, तो तीसरा क्वेश्चन वाक्य किसे कहते हैं और इसमें कैसी कैसी गलतियाँ आती हैं, इसमें किस प्रकार की गलतियाँ होती हैं हमसे, कैसे हम वर्णगत गलत गलत करते हैं, कैसे हम मात्रात्मक गलत कहते हैं, हम क्यों ऐसा गलत करते हैं, क्यों बार-बार हमको ये समझ में नहीं आता है। तो इसका बेस अगर नहीं क्लियर है तो आपको समझ में नहीं आता है और आप गलतियाँ करते हैं। तो क्या प्रश्न ये उठता है, क्या इससे हम निजात पा सकते हैं? ये गलतियाँ ऐसा हो कि हम न करें, ऐसा क्या मेरे जीवन में हो सकता है? तो अवश्य हो सकता है। सिर्फ प्रैक्टिस की बात है और एक कॉन्सेप्ट की बात है। अगर आप थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट जान लिए और प्रैक्टिस कर ले गए, जितनी शब्दावली हम देंगे उतनी शब्दावली आपके लिए परफेक्ट शब्दावली होगी, यानी उससे बाहर शब्दावली जाएगी नहीं। अगर जाती भी है तो ये जितनी शब्दावली पर हम आपसे चर्चा करेंगे उन शब्दावली के अतिरिक्त अगर कोई शब्द पूछ लिए जाते हैं तब भी आप प्रश्न को कर लेंगे, क्योंकि निगेशन पॉइंट से ही आपको प्रश्न के उत्तर आ जाते हैं कि उस निगेशन पॉइंट से हम ये समझेंगे कि हम ये कैसे जान जाएँगे कि अगर ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा तो इसलिए ये होगा। एक निगेशन पॉइंट से उत्तर किया जाता है।
तो आप इस रूप में भी कर सकते हैं। तो बड़ा विस्तृत तौर पर हम इसके बारे में क्या करेंगे, आपसे बात करेंगे। और यहीं से अगली जो हमारी वीडियो होगी यहीं से स्टार्ट होगी और यहीं से हम लोग क्या करेंगे, बात आपको करेंगे और उसके बारे में हम पूरा समझाने का प्रयास करेंगे कि आपको थोड़ी-थोड़ी बातें समझ में आ जाएं कि ये गलतियां ना करें। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। हम नेक्स्ट हमारा जो पार्ट इसका होगा उसके बारे में अब हम नियम के आधार पर आपसे हम बात करेंगे और समझते हुए आगे चलेंगे। तो एक बार ढेर सारी शुभकामनाएं हैं आप लोगों को, ढेर सारा प्यार है, ढेर सारा आशीर्वाद है कि आपके जीवन में नित नई बहार आवे, आप हमेशा आपका मंगल हो, आपकी जो मनोकामना है वह पूर्ण हो। तो आज के लिए बस इतना ही, नेक्स्ट पार्ट में हम इसके आगे बढ़ते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।